इस बार सीजन पंधरा जो है बिग बॉस का कई सारे मराथी सिलेब्रिटीज देखने मिल रहे हैं बले वो राखी सावत हो, निशान्त भठ हो, या फिर अभिजीत भिजुकले और हमारी सब की फेवरिट तेजस भी प्रकाश क्यों न हो तो यहाँ पे एक ऐसी मराथी सिलेब्रिटी है जो बिग बॉस 3 में घर के अंदर बहुत ही चाही रही और यह सिर्फ मराथी ओडियंस नहीं बलकि हिंदी ओडियंस भी इन्हें बहुत अच्छे से जान दी है उनका नाम है सनेहा वाग और सनेहा वाग ने एक ट्वीट जो है कर दिया है अपने फेवरिट कॉंटेस्टन के लिए अब इनका फेवरिट कॉंटेस्टन कौन है इन चारों में से बताते हूँ आपको इस वीडियो में देख रहे है आप फीफाफूस चानल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजे मैं हूँ आपकी host और दोस्त विडांगी करने वेल मराथी मुल्गी सनेहा वाग नी मराथी मुल्गी तेजस्वी प्रकार साथी केलर एक ट्वीट हांजी इसका मतलब है कि एक ट्वीट किया है सनेहा वाग ने support करते हुए हमारी तेजा को और वो ट्वीट में कहती है कि बिग बॉस is not an easy show there are several internal and external battles going on every moment I am really liking the way तेजस्वी is carrying herself, a true entertainer she is cherry on the BB cake, all the best to her obviously उन्होंने एक बहुती लंबी जर्नी जो है बिग बॉस सीन के घर में बिताई है and she has come out very very strong, she was one of the most loved contestants on बिग बॉस सीजन 3 मारागी तो उन्होंने यहां पे तेजस्वी के लिए ट्वीट करती हुए का है कि बिग बॉस आसान शो नहीं है और यहां पे बहुत सारे internal and external battles जो है लडाईया जो होती है, अंदरी बहारी होती रहती है हर मोमेंट पे और मुझे बहुत पसंदा रहा है जिस वे में तेजस्वी अपने आपको कैरी कर रही है she is a true entertainer और BB के cake पे एक cherry है हम कहते हैं ना cherry on the top of the cake बिलकूल वैसी Big Boss के show के लिए है टेजस्वी, all the best to her so यहां पे स्निहा वाग ने तो wish कर दिया है टेजस्वी प्रकाश को क्या है आपका कहना क्या message देना चाहोगे आप भी टेजस्वी को and कितना सहमत है आप स्निहा के इस tweet से कि she is a very great entertainer in Big Boss का house क्या है आपको कहना नीचे जरूर comment करके बताईए और यू हमारे साथ बने रही है फीफा फूस पे मलते हूं आपसे थोड़ी ही देवे Bye Bye and take care